आज हम बनाएंगे शिमला मिर्च की एकदम नई रेसिपी। आज से पहले आपने कभी नहीं खाई होगी। Samya's Cooking Diary में आप लोगों का स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। तो मैंने यहाँ पे शिमला मिर्च ली है, टमाटर लिया है और प्याज लिया है। यहाँ पे तीन मैंने शिमला मिर्च ली है। सारी चीज़ों को मैंने अच्छे से धो लिया है। धोने के बाद शिमला मिर्च को सबसे पहले हम कद्दूकस कर लेंगे। इसका बीज बिल्कुल भी नहीं निकालना है क्योंकि ये तीखा नहीं होता है, इसीलिए सारे शिमला मिर्च को मैंने इस तरह से कद्दूकस कर लिया है। बहुत ही आसानी से हो जाता है। अब यहाँ पे मैं सबसे पहले मैं यहाँ पे प्याज को काट लूंगी। एकदम लंबे लंबे काटने हैं, छोटे छोटे नहीं काटने हैं। आप छोटी छोटी चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो आपकी जो रेसिपी है शिमला मिर्च की बहुत ही अच्छे से बनेगी। मैंने इस तरह से काट के हाथों से इस तरह से मसल लिया है ताकि ये लच्छेदार दिख सके। उसके बाद मैं यहाँ पे टमाटर को भी मैंने पहले धो लिया है। धोने के बाद हमें छोटे छोटे से टुकड़े कर लेने। अब चलिए आगे के प्रोसेस में चलते हैं। तो सबसे पहले मैंने एक फ्राई पैन लिया है, उसमें हाफ कप के करीब मूंगफली डाली है। हल्की हल्की जब मूंगफली भुन जाएगी तो इसके अंदर हम डालेंगे साबुत धनिया हाफ टेबल स्पून, जीरा हाफ टेबल स्पून और यहाँ पे मैं दो सूखी खड़ी मिर्ची। इन सारी चीज़ों को हमें भूनना है जब तक कि ये खुशबू ना आने लग जाए। देखिए मूंगफली भी अच्छे से भुन गई है और सारी चीज़ें भूनने के बाद यहाँ पे मैं दो स्पून के करीब बेसन डालूंगी। बेसन को हल्का सा अच्छे से मिक्स करने के बाद यहाँ पे मैं गैस को बंद कर दूंगी क्योंकि हमारा जो तवा है गर्म है, इसीलिए उससे ही भुन जाएगा। अब ये पूरी तरह से ठंडा हो गया है तो मिक्सी के जार में डाल देंगे। डालने के बाद हमें इसे अच्छे से पाउडर बना लेना है। इस तरह से मैंने पाउडर बना लिया है। अब एक कढ़ाई लेंगे, उसमें खाने वाला तेल डालेंगे। तो मैं यहाँ टू टेबल स्पून के करीब तेल डाल रही हूँ। तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो हाफ टेबल स्पून जीरा और टू से तीन पिंच हींग डालेंगे और यहाँ पे पाँच से छह लहसुन बारीक काट के डाला है। और उसके बाद हमें अच्छे से हल्का हल्का ब्राउन करना है। इस तरह से ब्राउन हो गया है तो इसके अंदर मैंने जो प्याज काटा था उसको डाल देंगे और इसको भी हमें ब्राउन करना है प्याज को। और गैस का फ्लेम मीडियम रखना है। मीडियम फ्लेम पे ही हमें इसे ब्राउन करना है। अब देखिए हल्का ब्राउन हो गया है तो रेड चिली पाउडर, हल्दी पाउडर हाफ टेबल स्पून, धनिया पाउडर हाफ टेबल स्पून और यहाँ पे जाएगा गरम मसाला हाफ टेबल स्पून। सारी चीज़ें मैंने हाफ टेबल स्पून के करीब डाली है। मसालों को आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। देखिए मसाले भी अच्छे से भून गए हैं। तो अब यहाँ पे मैं दो टमाटर मैंने काटा है उसको डाला है। दो टमाटर डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब टमाटर हमारे अच्छे से पक जाए उसके लिए मैंने यहाँ पे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दिया है। तो बहुत ज़्यादा नमक नहीं डालना है। उसके बाद यहाँ पे मैं इसे अच्छे से पहले पका लूँगी। सारी चीज़ें अच्छे से पक गई है तो अब यहाँ पे मैं जो शिमला मिर्च को कद्दूकस किया था उसको इसके अंदर डाल देंगे और गैस का फ्लेम ध्यान रखना है, अभी हाई रखना है शिमला मिर्च डालते समय, क्योंकि शिमला मिर्च के अंदर पानी होता है तो वो जल्दी से सोख लेगा। गैस का फ्लेम हाई रखेंगे तो। उसके बाद यहाँ दो मिनट के लिए ढक के लो फ्लेम पे रखेंगे। दो मिनट बाद हमारे देखिए शिमला मिर्च 50% कुक हो गया है और पानी भी सोख गया है पूरा। तो उसके अंदर जो मैंने मसालों को भून के पीसा था वो डाल देंगे। उसके बाद फिर से हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये रेसिपी आप कहीं जर्नी में भी लेके जा सकते हैं। अगर आपको बिल्कुल भी भूख नहीं लगी हो तो ये सब्जी बनाइए, आप दो की जगह चार रोटी खाएंगे। उसके बाद अच्छे से मिक्स हो गया है तो इसे फिर से हमें दो मिनट के लिए ढक के पकाना है। लो फ्लेम पे दो मिनट बाद हम यहाँ पे गैस को बंद कर देंगे और हरा धनिया डालेंगे। इसको आप पराठा, रोटी जिसके साथ खाना चाहते हैं खा सकते हैं। ये सब्जी बहुत ही ज़्यादा खाने में डिलीशियस लगता है। अगर आप लोगों को ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, channel पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए बाय बाय।